कोम नमस्षिवाय मित्रो हर हर महादेव गर गर महादेव मित्रो मैं रुखीत के बाट रोही शुरुलिंग आर्ट में आप सभी शुबक्तों का स्वागत गारता हूँ मित्रो मैं आज आप के लिए लेकर आया हूँ घर में पूजा योग्या बहुती सुन्दर वा अद्भूत नर्मदेश्वर शुलिंग चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं यहाँ देखिए जन्योधरी अर्द नारिश्वर शुलिंग इनमें आप इस पश्ट रुख से देख सकते हैं इनमें जन्योधरी अर्द नारिश्वर स्वरूप भी है यहाँ दो इंच के शुलिंग है चारे की जल्दारा और यहाँ देखिए यह तो आपको पताई होगा मित्रो इंच शुलिंग का नाम है जन्योधरी नर्मदेश्वर शुलिंग जिनमें बहुती सुन्दर रुप से जन्योधरी अकरतिया बनी है यह भी दो इंच का है चारे की जल्दारा अगला देखिए महकाल तिलग धरी नर्मदेश्वर स्वरूप जिनमें महकाल तिलग की अकरति बनी है उपर बिंद की अकरति बनी है और यहाँ भी दो इंच का है और उसके निचे की जो जलदहर आप देख रहे हैं वह चार इंच की है यहेँ जो आप सभी जलदहर जो देख रहे हैं यह सभी नर्वदा जी के पत्थर से निर्मे जल्दारा है यह देखिए यह वाइट अमरनात नर्मदेश्वर सिवलिंग जो कि यह भी दो इंच का है और उसके निजे की डमरू आकर की जल्दारा यह देखिए डमरू आकर की जल्दारा चार इंच की है यह देखिए अगला देखिए तीन इंच नील कंटेशनर नर्वदेश्वर सीवलिंग यह देख सकते हैं यह देखिए बहुती सुन्दर और उनकी जो डमरू जलधरा देख रहे हैं वह जलधरा छेंच की है यह देखिए अगला देखिए ब्लेक नर्वदेश्वर सीवलिंग यह देखिए जिनको महाकाल नरपदेश वा शहूलिंग भी कहा जाता है ब्लेक कलर में होते हैं यह देखिए तो मितलों वीडियो को समप्त करते हैं मिलते है न अगले वीडियो में वीडियो पउस न यहीं तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए एव्मऌ आपके तमाम दोस्तों वर इस्तेदारों में शेयर केजिए तो दोस्तों अगर आप भी लेना चाहते हैं अद्भूत वदूलब शूलिंग तो हमारे नम्मर दिये गए हैं वहाँ से हमसे संपर केजिए धन्यवाद नर्मदेहर